कईज नमसकार दोस्तों आज हम बात करेंगे डाक सरकर के बारे में अगर आपको डाक सरकर है या आँखों के नीचे काला घहर आये तो दोस्तों इस वीडियो में पुछ टिप से बताएंगे जिसका मदद से आपने डाक सरकर हमेशा के लिए खतम कर सकते हैं आये जानते हैं इ जिसमें पूरी निंद ना ले पाना देर रात तक चक कर्ष काम करना आम बात हो गई इन्हीं और अन्य कुछ काणों से आखे के नेचे काल गहरे बन जाती हैं आईए इन समय से आउसे निजात पाने के लिए कुछ घरेरू उपचार करते दोस्ते अब देक्ट मैं चैनल सस्क्राइब नहीं किये तो मैं चैनल कर सस्क्राइब जरूर कर ले क्योंकि ऐसा ही वीडियो हम आप तक लाते हैं जिसके किसी परका कि साइड एफेक्ट नहीं होता है हंडेड परशन आपको रिजर्ट पहुंच आता है बीना किसी साइड एफेक्ट कर टिप्स नमर ओन रात को सोने से पहले आँखों के काले घरे पर बदाम का तेल लगाकर हलके हाथों से मसाज करें सुबह उठने के बाद ठंडे पानी से चेहरा और आखों को धोले ऐसा क कुछ दिन तक नीमित करने से आपको आखों के नीचे के काले घरे हंडेड परशन खतम हो जाएंगे टिप्स नमर टू आलू के रस को कॉटन बॉल की मदद से काले घरे पर 20 मिनट तक लगा कर रखे फिर ठंडे पानी से धोले आपका डार्क सर का बहुत ही जल्दी खतम हो जाएगा आपको आलू का रस को निकाल को सुत्य कप्ड़े से अपने आखों के निचे लगाना है ऐसा करने से आपको काले घरे बहुत ही जल्दी खतम हो जाएगा दोस्तों अभी तक मैं चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंक आखों को दोले ऐसा कुछ दिन तक करने से आपको डाक्षरकर खतम हो जाएगा आपको एक चमच टमाटर करस लेना है एक चमच निम्बू करास दोनों को मिलाकर अपने आखों पर लगाना है ऐसे कुछ दिन करने से ही आपके आखों के निचे के टाक्षरकर खतम हो जाएग अजारा कहलाै और एनम हमें उलाए कर लाज़ी लग शाव क्यरते हैं